आज मैं आपके साथ सेर्थ करने जा रहे हूं एस्क्वाइर पराठे इसके लिए मैंने गेहूं के आटे लिए हैं इसे पानी डाल कर गूत ले एस्क्वाइर पराठा बनाने के लोई काट लिए हैं इस तरह से रोटी की तरह बेल ले और घी लगाएं इस तरह से फोल्ड करें तवा को रख दिया गर्म होने के लिए उपर पराठे डाले गी डाले अची तरह सेके गी लगाए इस तरह से फोल्ड करें इस तरह से दबाए और इसे इस तरह से बेले गी लगाए अची तरह से देरे से यह हमारे पराठे बनकर तयार है इसे किसी चेटनी या सबजी के साथ सर्व करें झाइ झाल झाल झाल